नमस्कार, पैप्टेक टाइम अद्परदेश समाचार में आपका स्वागत है, मैं हूँ शीबिन्द शुकला बारत के फोरेस्ट बेन ओफ इंडिया कहे जाने वाले असम के पत्मिश्री पुरुसकार से सम्मानित जादो पाएंग छदर पुराय जहांपर गांधियाश्र में उन्होंने एक प्रेस कॉंफरेंस को सम्मुद्ध किया उन्होंने कहा कि वन लगाना मातोपून है उनको काटा जाना नहीं इसके पूर्वे बक्सवाहा भी गए थे जहाँ पर उन्हों ने यहां के शैलचेत्र भी देखे और उन्हें अदभुत बताया और उनके सनरक्षन की बात भी कही जटाशकर धाम की पहाडियों पर बने शेलचित्र देखने के बाद उन्होंने अद्भुद बताते हुए विश्व धरूहर की सूची में शामिल कर संरक्षित की जाने पर जोर दिया उन्होंने कहा कि इन शेलचित्रों के संरक्षन और परियावरन को बढ़ावा देने से शेत्र में परेटक पढ़ेंगे इस दोरान आमित बढ़नागर शरत कुम्रे भी मौजूद रहे श्री जादव ने कहा कि जंगल का जीवन में क्या महत्त है मैंने समझा इसलिए जंगल हमारे जीवन का आधार है जब जीवन नहीं होगा तो कैसा विकास और किसका विकास होगा सोशल मीडिया आधी से दूर रहने वाले जादाव पायेंग को सबसे बड़ा परियावरन प्रेमी भी कहा जाता है उन्होंने 1360 एकर का जंगल खड़ा करके न सर्फ हजारों जंगली जानवरों को पसेरा दिया बलकि परियावरन सनक्षन की एक अनोखी मिसाल भी काइम की ह आप लोक है बाक्तस्वा में जो हरा खननन कंचा लगाया है ये इन दिया को सम्झा जा इए इन आपर वल्ट सम्झा ये को बिन नईंटिन जए ओपर जितनी भी डाइट हो गया इसके लिए आज पेर परढ़ जब तक जिंडे रहा हो उगा हम लोग जिंदे रहा हैं पेर कतने तो ऑक्सिजेन कोम होजेगा हम दूख मरेगा इसके लिए ये खननकाचा पेर नहीं कतने के में अनुद किया था ये संग्रख्षन करके राखो पेर पड़ा और इनकी इक्षा यही थी कि भाई जितना हला है बक्सवा का केन बेतवा जो लिंक रिवर योजना का है से देखें तो इन्होंने देखा और जो पद्मिश्री जादो पाइंग जी की मांग यही है कि ये जो धरोहर हैं इसको बचना चाहिए विस धरोहर गोशित करें इससे क्या रोजगार मिलेगा और यहां पर जो सूखा का जो प्राबलम है तो इससे लोग परिसान है गरीबी है तो उससे भी दूर होंगे हैं गाओं के लोगों से मिले हैं सब लोगों से बातचीत किये हैं नोंने दो दिवसी दौरा वहीं गाओं के बीच में थे ये लोगों के बीच में और बहुत सारे लोगों से ये मिले हैं और अभी इसके बाद भी ये वहीं पर जाने वाले हैं औ और लोगों के जीवन इस तरह अच्छा हो, पर्यावरण के साथ उनका गहरा रिस्ता हो और लोग पर्यावरण को जो है अपने जीवन का और उसके प्रती जागरुपता बढ़े ये इनका और हमारे संगठन का करतब है।